प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने आज मन की बात में करगिल विजय देवस का जिक्र किया प्रधान मोदी ने पाकिस्तान पर कहा कि दुष्ट का स्वभाव कभी बदलता नहीं है करगिल के वक्त पाकिस्तान ने पीट पर छूरा घोपा था भारत तब पाकिस्तान से अच्छे समंदों के लिए प्रयास रग था लेकिन कहा जाता है ना दुस्ठ का स्वभाव ही होता है हर किसी से बीना वजह दुश्मनी करना मन की बात में प्यम मोदी ने देश्वासियों से चार संकल्ब लेने को का प्रधानमंत्री ने कहा देश्वासी कोरोना से लड़ने देश को आत्म निर्भर बनाने नया सीखने से खाने और कर्तव्यों का पालन गरने का संकल्ब ले आज कर्गिल विजह दिवस की 21 वी वर्षकाट पर रक्षा मंत्री राजनात सिंग और तीनो सेनाओं के प्रमुफुने नाशनल वर मेमोरियल पर शहीदों को श्रधानजली दी ग्रमंद्री अमिट्शा ने ट्वीट किया कर्गिल विजह दिवस भारत के स्वाभिमान अद्भुत पराक्रम और दुरिण नेत्रत्व का प्रतीख है मैं उन शूरवीरों को नमन करता हूँ जिन्होंने अपने अदम में साहस से कर्गिल की दुर्गम पहाडियों से दुश्मन को खदेड कर वहाँ पुना तिरंगा लह रहाया मात्र भूमी की रक्षा के लिए स्वामर्पित भारत के वीरों पर देश को गर्व है कॉंग्रस के पूरवद्यक्ष राहूल गांधी ने भी ट्वीट किया करगिल विजय दिवस्पर में उन वीरों को नमन करता हूँ जो सब कुछ समर्पित करके भी भारत की रक्षा करते हैं जहिंद्र में पूंच अगस्त को श्री राम मंदर के भूमी पूजन के तैयारी तेज हो गई तेज होगा है श्री राम मंदर निर्मान में इस्तेनी वाली शेलाओ chcia मैं प्थरों के साथ सोना चांड़ी तांबाला लट्डी का इस्तेमाल भी किया जाएगा रामल्लला के ल भूमी पूजन में प्रधान मंतरी मोटी समेट कई मशूर हस्तेयां शामिल होंगी मुख्य मंतरी योगी आदितनात के आयुध्या दोरे के बाद अब उप मुख्य मंतरी केशो प्रसाद मौरे तैयारियों का जायजा लेंगे वो राम जन मुहुमी छेत्र और हनुमान गड़ी जाएंगे राजिस्थान की लड़ाई अब विधान सबा सत्र बुलाने पर आ गई है अब तक मुख्य मंतरी अशोग गहलोट चाहते थे कि जल से जल विधान सबा सत्र बुलाया जाये ताकि वो बहुमत साबित कर सके लेकिन अब राजजपाल ने सहमती नहीं दी तो अब गहलोट सरकार ने कोरुना पर सत्र बुलाने का प्रस्ताव रख दिया है सुत्रों के मुताबे की 31 जुलाई को अशोग गहलोट सत्र बुलाय जाने की तयारी में है जबके 27 जुलाई से देश भर में राजपावन घेराव का अईलान कॉंग्रेस पहले ही कर चुकी है वहीं इस बीच कॉंग्रेस आंसर राहूल गांदी ने ट्वीट कर जनता से एक जुट होकर लोगतंतर की रक्षा के लिए आवाज उठाने की अपील की देश में कॉरुना संक्रमतों की संख्या लगातार बढ़ तो रहिए लेकिन कॉरुना संक्रमत पर अच्छी ख़बर ये है कि देश में कोरुना मरीजों के ठीक होने की दर 64 प्रतिशन तक पहुँच गई है साथ ही एक दिन में 36,000 से जादा मरीजों के ठीक होने का नया रिकॉर्ड भी आज दर्च किया गया इस से तर देश में कोरूना के मामले साहे 13,000 के आंकड़े को पारक अफ़तर 32,063 मरीजों की मौत हो चुकी है जबकि 8,85,570 लोग कोरूना से ठीक हो चुके हैं वहीं बीते 24 घंटे में करीब 49,000 नय मामले सामने आए हैं बिहार में बार्ड और बारिश्टे हालात लगातार बिगड़ रहे हैं बार्ड से बिहार के 10 जिलों के 10 लाक लोग सीधे प्रभावित हैं बार्ड से अफ तक 10 लोगों की मौत हो चुकी है बिहार में रेस्क्यू के लिए NDRF की 14 और SDRF की 8 टी में तैनाथ हैं बिहार और असम के बाल का प्रधानमंत्री मोधी ने आज मन के बात में जिक्र किया प्रधानमंत्री ने का कि कोरोना काल में ये बार्ड नई चुनोती बन कर आई है आपदर से प्रभावित लोगों के साथ पूरा देश खड़ा है सभी सरकारे NDRF की टी में राज की आपदा नियंत्रन टी में स्वैम से वी संस्ताएं सब एक साथ मिलकर जूटे हुए हैं हर तरह से राहत और बचाव के काम कर रहे हैं इस आपदा से प्रभावित सभी लोगों के साथ पूरा देश खड़ा है